स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Samsung Galaxy S10e
या फिर किसी भी सैमसंग मोबाइल में कैसे आप screenshot कैप्चर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या होता है कि मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लॉन्ग screenshot और साथ ही साथ कैसे आप screenshot, नॉर्मल screenshot ले सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी दबा दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सैमसंग मोबाइल में जो है हर मॉडल में सैमसंग का screenshot लेने का तरीका एक ही होता है, ठीक है। हर मोबाइल में एक जैसा ही होता है। तो आपका कोई भी मोबाइल कोई भी मॉडल हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये वीडियो देखने के बाद आप भी जो है अपने किसी भी सैमसंग मॉडल पे जो है आप screenshot ले सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है। सबसे पहला तो यहाँ पे नॉर्मल जो होता है आपको यहाँ पे पावर बटन दिया गया है और यहाँ पे आपका वॉल्यूम डाउन बटन। हो सकता है कि वॉल्यूम डाउन बटन यहाँ पे भी हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपको वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन एक साथ प्रेस करना है तो आपका ये screenshot बन चुका है, आप देख सकते हो, ठीक है। ये मेरा screenshot जो है बन चुका है, आप देख सकते हो। अभी दोस्तों ये तो रहा पहला ट्रिप, ठीक है, ये एकदम पहला बात है। अभी सेकेंड तरीका आप कैसे ले सकते हैं। सेकेंड तरीका जो है, आप अपना जो ये हाथ है आपका, ये हाथ को कम्प्लीटली आपको यहाँ पे ऐसे रखना है, पूरा आपको यहाँ पे ऐसे रखना है और इसे ऐसे करना है, ठीक है, ऐसे करना है, स्वाइप करना है। आपका जो पाम है इसे आपको दबा के आपको स्वाइप करना है, ठीक है, इस प्रकार से, जैसे कि हो गया इस प्रकार से आप देख सकते हैं। मतलब कंप्लीट आपका फिंगर को जो है आपको कंप्लीट प्रेस करके ऐसे स्वाइप करना है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से आप जो है ऐसे करने के साथ साथ कैप्चर बन चुका है, ऊपर में देख सकते हैं यहाँ पे कैप्चर हो चुका है, ठीक है। तो ये दो तरीका है। यदि दोस्तों आपका ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है, this swipe, if the swipe is not working, यदि ये काम नहीं कर रहा है तब आपको क्या करना है, सिंपली आपको जाना है अपने मोबाइल का सेटिंग्स पे, और सेटिंग्स पे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली आपको जाना है एडवांस एंड फीचर पे। उसके बाद आपको यहाँ पे मोशन एंड जेस्टर पे आपको जाना है, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पाम स्वाइप कैप्चर, ये आपका ऑन रखना है, ठीक है। ऑफ रहेगा तो ये कैप्चर नहीं होगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये ऑन रखना है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पाम जो है ये आपको एनेबल करना है। ये एनेबल करने के बाद में ये वाला शॉट आप जो है screenshot ले सकते हैं। अभी दोस्तों ये तो रहा आपका screenshot आप कैसे ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ पे लॉन्ग screenshot ले सकते हैं, ठीक है। लॉन्ग screenshot लेने के लिए देखिए दोस्तों आ, क्या होता है कि दोस्तों यदि हर सैमसंग मोबाइल में ये फीचर नहीं दिया गया है, ठीक है। अभी समझ लीजिए यदि आपके मोबाइल में है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी कुछ सर्च कर लीजिए, उसके बाद यहाँ पे screenshot लीजिए तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा लॉन्ग screenshot, ठीक है। लेकिन यदि आपका ये ऑप्शन नहीं है तो घबराने वाली बात नहीं, आप प्ले स्टोर में चले जाइएगा और यहाँ पे आप सर्च कीजिए लॉन्ग screenshot. उसके बाद में long shot for long screenshot आपको ये दिखाई देगा, ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है। ये करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली इसे आप ओपन कर लीजिएगा।
ओपन करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पे इसे आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ कीजिएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो आपको दिया गया है कैप्चर वेब पेज, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आप कुछ भी सर्च कर लीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे हेलो सर्च किया। तो ये करने के बाद में गूगल में मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं start, start, set start position, ठीक है। यहाँ पे सेट स्टार्ट पोजीशन मैंने क्लिक किया और उसके बाद में यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन कीजिए। कहाँ तक आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं वो स्क्रॉल डाउन कीजिए यहाँ पे और एंड एंड कैप्चर पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे एंड एंड कैप्चर पे आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट बन चुका है, ठीक है। आप देख सकते हैं एकदम हाई क्वालिटी में ये स्क्रीनशॉट बन चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है आसानी के साथ इस ऐप के ज़रिए से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पे ऑटो स्क्रॉल मोड का इस्तेमाल करके यहाँ पे आप चले जाइएगा, installed app services long shot यहाँ पे एनेबल कर दीजिएगा, ठीक है, ओके कर दीजिए। अब ये करने के बाद में क्या होगा दोस्तों, आ, <clears throat> यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ अभी क्या होगा आपका यहाँ पे। तो यहाँ पे अभी आप जो है यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप स्टार्ट नाउ पे क्लिक कीजिएगा। तो करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे दो अलग से नोटिफाई भी आ चुका है। अभी आप कहीं पे भी जा सकते हैं, जैसे कि मैं गूगल में चला गया, ये सर्च किया मैंने, उसके बाद आप यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद में यहाँ पे मैं बैक चले जाता हूँ। एक बार बैक चला गया तो यहाँ पे ओके वो नोटिफाई हट चुका है। एक बार मैं बैक चले जाता हूँ, दोबारा से यहाँ पे क्लिक करता हूँ, स्टार्ट पे क्लिक किया मैंने और यहाँ पे जाने के बाद में मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे आ, आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, यहाँ पे मैंने स्टार्ट क्लिक किया। तो स्टार्ट क्लिक करने के बाद में ओके यहाँ पे जो है आ, ये अभी सही से काम नहीं कर रहा है, तो आप एक बार ऐप को बंद कर सकते हैं। बंद करने के बाद में दोबारा आप ऑन कर सकते हैं। Long shot will start capturing everything that display on your screen. तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। You want to take screenshot then click the start button. तो चलिए स्टार्ट बटन पर क्लिक किया। स्टार्ट बटन पर क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो इस प्रकार से दोस्तों जो है आप स्क्रीनशॉट जो है ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन वगैरह दिया गया, लॉन्ग स्क्रीनशॉट, यहाँ पे इमेजेस वगैरह भी दिया गया है, ठीक है। ये सारा कुछ आप कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बाकी जो है स्क्रीनशॉट मैंने आपको बता दिया है। ये दो बटन का इस्तेमाल करके आप कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों बटन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कैलेंडर पे जा सकते हो और यहाँ पे भी आप ले सकते हो स्क्रीनशॉट, कहीं पे भी जाके आप ले सकते हैं। मैसेजेस पे जा सकते हो, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आ, कहीं पे भी आप जा सकते हो, विंक म्यूज़िक हो गया, कहीं पे भी जाके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आ, कहीं पे भी जाके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है। और ये था दोस्तों कंप्लीट स्क्रीनशॉट। अभी यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, मैसेजेस में चला गया, मैसेजेस में स्क्रीनशॉट ले लिया और बाकी में चला गया, यहाँ पे सेटिंग्स पे चला गया, सेटिंग्स का स्क्रीनशॉट मैं ले सकता हूँ यहाँ पे, आप देख सकते हो। तो कंप्लीट दोस्तों इस प्रकार से आप सेटिंग स्क्रीनशॉट जो है ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.